नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका hifiteachingclasses पर। मैं अनिल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम कोडिंग डिकोडिंग का पार्ट, जो अंतिम पार्ट है आज हमारा, <clears throat> उसको आज हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। उसके बाद कल से हम नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज जो है अपना कोडिंग डिकोडिंग का जो अंतिम पार्ट रह गया है उसकी शुरुआत करते हैं, ठीक है। मिनट, कोडिंग डिकोडिंग, ठीक। आज का अपना पहला क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में डांस को आई जी आर ई एच लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में एग्जिस्ट को कैसे लिखा जाएगा। देखिए ये लिख रहा है अपना डांस, डांस को लिख रहा है अपना आई जी आर ई एच, तो इसने अपने को एग्जिस्ट का पूछा है, ई एक्स आई एस टी, ठीक। <coughs> देखिए मैंने कैसे बताया था, सबसे पहले उसकी नंबरिंग करते हैं, फोर वन फोर्टीन थ्री और ये अपना फाइव, ठीक है। अब इधर नंबरिंग कर दो, नाइन सेवन एटीन फाइव और ये अपना एट। अब देखिए इसमें क्या पैटर्न लग रहा है, मैं आप लोगों को बढ़िया तरीके से सिखा चुका हूँ। <coughs> बताइए। <coughs> देखो फोर इधर लगा के देखो, पहले फोर से नाइन हुआ, यानी कि प्लस पाँच प्लस छः, फिर प्लस इसमें चार है, इसमें प्लस दो है, ये पैटर्न नहीं है इसमें, ठीक है। इसमें भी पैटर्न है, देखो फोर से इधर जाओ, एट हुआ प्लस चार, ठीक। फाइव से इधर आओ, ये भी प्लस चार, ठीक। एक से पाँच हुआ, ये भी प्लस चार हुआ अपना। तीन से सात, ये भी प्लस चार, और चौदह से अठारह, ये भी प्लस चार। ये पैटर्न लग रहा है। ऐसे ही ये पैटर्न इसमें लगा दो आप, इसी पैटर्न को देखो, पाँच चौबीस नौ उन्नीस और ये बीस, ये है अपना। इसमें यही पैटर्न लगा दो सेम। पाँच से प्लस पाँच प्लस चार करोगे तो नौ, ठीक, बीस से प्लस चार करोगे तो चौबीस, ठीक है, उन्नीस से प्लस चार करोगे तो तेईस, चौबीस से प्लस चार करोगे तो चौबीस से प्लस चार करोगे तो कितना आएगा बताओ, अट्ठाईस आएगा। अट्ठाईस अपना क्या बचेगा, छब्बीस तक तो हो गया अपना जेड, फिर ए और बी, ठीक है, यानी कि दो, और नौ से प्लस चार कर दो, नौ चार तेरह, ठीक है, इसको यहाँ लिख देते हैं। अब इसकी क्या बनेगा, एक्स, यानी कि ठीक है डब्लू एम बी और आई, ठीक है। देखो option number C is correct answer, ठीक। करो, कितना बढ़िया तरीके से किया आपने क्वेश्चन और एकदम आसान तरीके से। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अपना अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में बेंच को B E N C H, ठीक है, B E N C H, bench को के एफ क्यू एच ई, यानी कि के एफ क्यू एच ई लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में craft C R A F T, C R A F T का पूछा है, ठीक है। देखो सबसे पहले वही नंबरिंग करो, दो पाँच चौदह तीन और आठ, ग्यारह छः सत्रह आठ और ये पाँच। देखो बताओ इसे, दस सेकंड का टाइम है, इसमें कौन सा पैटर्न लग रहा है ढूंढो, बताओ आप लोग सभी। देखो क्या पैटर्न है इसमें, देखो प्लस तीन, ठीक है, प्लस तीन, प्लस तीन और प्लस तीन, ये भी प्लस तीन, सेम पैटर्न का है वो जो पहला भी हमने क्वेश्चन किया है उसी से रिलेट करता है ये क्वेश्चन। ऐसे इसमें लगा दो, देखो तीन अठारह एक छः बीस, प्लस तीन करोगे छः, प्लस तीन करोगे तो तेईस, प्लस तीन करोगे तो नौ, प्लस तीन करोगे तो इक्कीस, प्लस तीन करोगे तो चार। ठीक है, अब बना दो इसमें डब्लू आई डी यू और अपना F. Option number B is correct answer अपना। ठीक, बस आप नंबरिंग याद कर लो, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग कर पाओगे इसे। करो। <clears throat> आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिर्फ नंबरिंग आप लोगों को बढ़िया तरीके से याद होनी चाहिए, कुछ नहीं है इसमें कोडिंग डिकोडिंग में, और आज ही अपना चैप्टर समाप्त हो जाएगा। अपना अगला, अगला क्वेश्चन है, एक <clears throat> विशेष कोड भाषा में joint, J O I N T, joint को N S F R X, N S F R X लिखा जाता है, तो लेवल को कैसे लिखा जाएगा? पूछा क्या है इसमें, लेवल। ठीक है, मैं यहाँ करा देता हूँ एल ए। ठीक, देखो करो टेन सेकेंड, करो टेन सेकेंड का टाइम है आपके पास। <clears throat> क्या पैटर्न लग रहा है इसमें देखो, टेन सेकेंड में तो इतना तो टाइम इनफ है कि आप पैटर्न तो ढूंढ ही पाओगे, कर नहीं पाओगे तो देख लिया होगा। देखो दस, पंद्रह, नौ, चौदह, बीस, ठीक है, चौदह, उन्नीस, ठीक, छः, अठारह, चौबीस। देखो क्या पैटर्न है इसमें। देखो देखो प्लस चार, पैटर्न पहले लगा के देखो, हमेशा दिमाग में एकदम किसी के में नहीं बैठेगा, अगर फिट बैठता है तो वही है, नहीं तो कोई दूसरा पैटर्न लगा के चेक करो। प्लस चार, ये भी प्लस चार, ठीक है, नौ से ये माइनस तीन हो रहा है, बट ये भी प्लस चार हो रहा है, ठीक, और ये भी प्लस चार हो रहा है, तो बीच वाले में सिर्फ इसने माइनस तीन रखा है और सब में प्लस चार कर दिया। यही आप इसमें कर दो, बारह एक दो पाँच और ये बारह, ठीक है, प्लस चार करोगे तो कितना आ जाएगा, सोलह, प्लस चार करोगे तो पाँच, प्लस चार करोगे तो छः, इसमें प्लस चार नौ, इसमें प्लस चार सोलह। तो अपना क्या रहेगा, एक बार ये देख लेना नीचे दिख रहा है या नहीं।
चेक कर लो एक बार। इसमें पी ई एफ आई और ये पी, देखो कौन सा ऑप्शन है इसमें, option number A is correct answer. ठीक, हम्म, क्या गलत है इसमें? ऑप्शन नंबर प्लस चार, एक मिनट में चेक करता हूँ।
माइनस तीन।
हम्म, सॉरी, एक चीज़ हम गलत कर गए। ये चीज़ जो है ना अपना बीच वाला, ये अपना माइनस तीन हो रहा है। एक मिनट, इसमें माइनस तीन करना है। अब बी से माइनस तीन जाओ, कितना आएगा? एक जाएँगे तो ए आ जाएगा, एक और जाएँगे तो जेड आ जाएगा, एक और जाएँगे तो बाई आ जाएगा। ठीक है, यानी कि ये अपना पच्चीस बनेगा और ये अपना बाई। वो दिमाग से निकल गया एक्चुअली, मुझे लगा पूरा पैटर्न प्लस फोर का है, लेकिन बीच वाले उसने माइनस थ्री किया है। ठीक है, option number A is correct answer. ठीक, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अपना अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में below B L O W B L O W below को लिखा है इसने टू ट्वेल्व पंद्रह और ये तेईस। ठीक, तो grift G R I T grit को कैसे लिखा जाएगा इसमें देखो, इसके लिए तो मैं आपको पाँच सेकंड दूँगा पैटर्न पहचानने के लिए। पहचानो क्या है इसमें, देखा कुछ? देखो दो जो बी है जो दूसरे नंबर पे आता है, सिर्फ नंबरिंग है, एल बारह पे, ओ पंद्रह पे, डब्लू तेईस पे, ऐसे ही कर दो आप इसे भी। जी सात, आर अठारह, आई नौ, टी बीस। ठीक है, कौन सा ऑप्शन है अपना, देखो चेक करो, option number B is correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये तो सिंपल था, ये सब क्वेश्चन जो है आए हुए हैं। ठीक है, आज मैं उन्हीं क्वेश्चनों को लाया हूँ जो एग्जाम में किसी ना किसी में आए हुए हैं। अगला क्वेश्चन है अपना, यदि pitch P I T C H P I T C H, यदि पिच को यू N Y H M, ठीक है, लिखा जाता है, तो फिर डस्की को कैसे लिखा जाएगा? D U S C, dusky, D U S K Y, ये बताओ, टेन सेकेंड्स बताओ। देखो क्या पैटर्न लग रहा है इसमें, हो गए टेन दस, दस सेकेंड। देखो सोलह, नौ, बीस, तीन और अपना आठ, ठीक है। अब इधर आओ, इक्कीस, चौदह, पच्चीस, आठ और ये तेरह। देखो क्या है इसमें पैटर्न, देखो प्लस पाँच, ये भी प्लस पाँच हो रहा है, ये भी प्लस पाँच हो रहा है, लगता है प्लस पाँच का ही पैटर्न है, सब में प्लस पाँच कर दो आप, ठीक है। ऐसे ही ये है चार, इक्कीस, उन्नीस, ग्यारह और पच्चीस, सब में प्लस पाँच कर दो। इसमें करेंगे तो नौ, इसमें करेंगे तो छब्बीस, इसमें करेंगे तो चौबीस, इसमें करेंगे तो सोलह और इसमें करेंगे तो पच्चीस है। पच्चीस पे से चार आगे चले जाओ, सॉरी पाँच ऐड करोगे तो ये छब्बीस पे आ जाएगा अपना जेड, जेड के बाद ए बी सी डी, चार और बढ़ा दो, चार, ठीक है। अब देखो कित क्या बनेगा, आई जेड एक्स पी और डी। चेक करो कौन सा ऑप्शन है इसमें, option number C is correct answer. एक बार ये देख लो भाई, ये चेक है आ रहा है कि नहीं, नीचे चेक करो, बताओ मुझे इतना नीचे दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है? ठीक है चलो दे रहा है। <clears throat> आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अपना आज का अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में acute A C U T E acute को जी आई ए जेड के लिखा जाता है तो aglow A G L O W को कैसे लिखा जाएगा? <clears throat> करो टेन सेकेंड्स, पैटर्न पहचानो और करके बताओ कमेंट में क्या है इसका आंसर। <coughs> हो गए टेन सेकेंड। देखो एक तीन इक्कीस बीस पाँच, ठीक है, सात नौ एक छब्बीस और ये ग्यारह। देखो क्या पैटर्न लग रहा है इसमें, बताओ। देखो प्लस सिक्स प्लस सिक्स, ये भी प्लस सिक्स, ये भी प्लस सिक्स और ये भी प्लस सिक्स। ऐसे ही इसमें कर दो, बस कुछ नहीं है। एक सात बारह पंद्रह तेईस, प्लस सिक्स करोगे इसमें तो सेवन, ठीक है, इसमें प्लस सिक्स करोगे तो तेरह, इसमें करोगे तो अठारह, इसमें छः जोड़ोगे तो कितना इक्कीस, इसमें छः जोड़ोगे तो, अब जोड़ो कैसे जोड़ोगे, जेड से कैसे जाना है अपना, तीन, जोड़ा कैसे जाएगा, सिक्स को जोड़ दो इसमें, चौबीस पच्चीस छब्बीस, ठीक है, तीन तो छब्बीस तक हो गए और तीन एक दो तीन चले जाओ, ठीक है, सी आ जाएगा। सी का जो नंबरिंग है वो तीन है, ठीक है। जैसे अब इसकी नंबर कर दो, एफ एम आर यू और सी, ठीक। देखो कौन सा ऑप्शन है, option number D is correct answer. Okay, देखो कितनी बढ़िया तरीके से आ, और कितनी आसानी से सवाल हो पा रहे हैं, ताकि ये तो हम अभी यहाँ सीख रहे हैं तब भी इतना कम समय लग रहा है, एग्जाम में तो देखते तुरंत ही आएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है अपना, एक निश्चित कोड भाषा में supply S U double P L Y, supply को क्या लिख रहा है ये अपना, V X S S O B, ठीक है। तो ये चेन का पूछ रहा है, सी एच एन, ठीक है। ये बताओ आप, दस सेकंड दिए हैं, बताओ, लगाओ क्या पैटर्न है, <clears throat> लगाओ। छोटे छोटे क्वेश्चन हैं ये, बट सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। ये यूपीएसआई का क्वेश्चन है ये 2017 का। देखो उन्नीस इक्कीस सोलह सोलह बारह और पच्चीस, ठीक। इधर भी कर दो बाईस चौबीस उन्नीस उन्नीस पंद्रह और ये दो। पैटर्न देखो अब इसमें क्या है, देखो सिंपल पैटर्न, प्लस तीन प्लस तीन, आज जितने क्वेश्चन है सभी आए हुए करा रहा हूँ मैं। प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन और ये प्लस तीन, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं नॉर्मली। इधर कर दो दो आठ एक नौ चौदह, सब में तीन प्लस कर दो, पाँच आठ तीन ग्यारह, चार एक में तीन जोड़ेंगे, नौ में तीन जोड़ेंगे तो बारह, ठीक है, चौदह में तीन जोड़ेंगे तो सत्रह। ई के डी एल क्यू, देखो कौन सा ऑप्शन है ये, option number C is correct answer. ठीक है, क्या हुआ भाई इसमें गलत? सही है ये अपना, इसमें प्लस तीन पाँच, प्लस तीन ग्यारह, हम्म, प्लस तीन चार, प्लस तीन बारह, सही है क्वेश्चन तो अपना। ठीक है, ऑप्शन नंबर सही है ये क्वेश्चन अपना ये। <clears throat> ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइए। अगला क्वेश्चन है अपना आज का, एक निश्चित कोड भाषा में border, B O R D E R, border को क्या लिख रहा है, G T W, G T W I J W, I J W. पूछा गया इसने council, C O U N S E L, C, ठीक, बताओ क्या पैटर्न है इसमें। <clears throat> दस सेकेंड है वही अपनी जो मैं हर बार देता हूँ, बताओ। <clears throat> बताओ भाई। देखो दो पंद्रह अठारह चार पाँच अठारह, डायरेक्ट फास्ट तरीके से करो, सात बीस तेईस नौ दस और ये तेईस। देखो क्या पैटर्न है, प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच और ये प्लस पाँच, कुछ नहीं है ऐसे ही इसमें कर दो, तीन पंद्रह इक्कीस चौदह उन्नीस और पाँच बारह, ठीक है, इसमें प्लस पाँच करो डायरेक्ट, कितना आएगा आठ।
प्लस पाँच बीस, प्लस पाँच छब्बीस, प्लस पाँच उन्नीस, प्लस पाँच चौबीस, प्लस पाँच नौ, प्लस पाँच सत्रह। पाँच और पाँच सॉरी दस होते हैं ये, ठीक, एक मिनट, ठीक है। देखो H T Z S X J Q, ठीक। देखो कौन सा ऑप्शन है, चेक करो, option number A is correct answer, ठीक है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है अपना, एक निश्चित कोड भाषा में ब्रेन, ब्रेन को क्या लिख रहा है अपना, E U D L Q, E U D L Q लिखा जाता है, तो फिर heart H E A R T को क्या लिखा जाएगा, ठीक करो। देखो दो अठारह एक नौ चौदह पाँच इक्कीस चार बारह सत्रह प्लस तीन, वही प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन और ये प्लस तीन। फास्ट तरीके से करो, आठ पाँच एक अठारह और ये बीस, प्लस तीन करो, आठ और तीन ग्यारह, पाँच और तीन आठ, एक और तीन चार, अठारह और तीन इक्कीस, बीस और तीन तेईस, ठीक है। के एच डी और तुम्हारा यू डब्ल्यू, ठीक है। चेक करो कौन सा ऑप्शन है, option number D is correct answer. Fast तरीके से करो एकदम, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
बहुत फास्ट तरीके से हो पा रहे हैं हमारे क्वेश्चन, <clears throat> कितना भी बड़ा हो चाहे कितना भी छोटा हो। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में third T H I R D, third को क्या लिख रहा है अपना ये X L M X L M V H, ठीक। तो इसने बोल रहा है फोर्थ को क्या लिखा जाएगा, F O U R T H, ठीक है। देखो करो वही अपने टेन सेकेंड करके देखो आप लोग। अब सारे मैं ही कराता रहूँगा कि आप लोग भी एक आध करोगे? <coughs> एक बार ट्राई करो। देखो बीस आठ नौ अठारह चार चौबीस बारह तेरह और तुम्हारा बाईस और आठ। देखो क्या पैटर्न है इसमें, सिंपल क्वेश्चन पैटर्न लगे हुए हैं सारे और आए हुए क्वेश्चन है। प्लस चार प्लस चार, ये भी प्लस चार, सब में प्लस चार हो रहा है। ऐसी आप इसमें कर दो, छः पंद्रह इक्कीस अठारह बीस और ये आठ, छः और चार दस, पंद्रह चार उन्नीस, इक्कीस और चार पच्चीस, अठारह और चार बाईस, बीस और चार चौबीस और आठ और चार बारह। जे एस वाई और अपना यू एक्स एल, वाई से सॉरी वी आता है अपना ये, ठीक। ऑप्शन नंबर कौन सा है चेक करो, बी इज करेक्ट आंसर, ठीक। देखो कितनी आसानी से सारे क्वेश्चन हो रहे हैं, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सब इजी इजी क्वेश्चन है, लेकिन सब आए हुए क्वेश्चन है। आज अंतिम पार्ट है, इसमें मैं वही सारे क्वेश्चन लेके आया हूँ जो एग्जाम में किसी ना किसी में आए हुए हैं, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखो, एक निश्चित कोड भाषा में insert I N S E R T, insert को लिखा रहा है ना O T Y K X Z. Delete का पूछा है इसने, डिलीट को कैसे लिखा जाएगा, डी ई, ठीक है। <clears throat> बताओ करो इसकी नंबरिंग और पैटर्न देखो फिर क्या है। देखो नौ, चौदह, उन्नीस, पाँच, अठारह और ये बीस, ठीक है, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ग्यारह, चौबीस और ये छब्बीस। इसमें पैटर्न है अपना, देखो plus six, plus six, plus six, plus six, plus six और ये प्लस सिक्स, ठीक। ऐसे इसमें कर दो, चार, पाँच, बारह, पाँच, बीस और ये पाँच, ठीक है, प्लस सिक्स, चार और छः दस, छः और पाँच ग्यारह, बारह और छः अठारह, ग्यारह, छब्बीस, ग्यारह, ठीक। जे के आर के जेड, ठीक है, और ये अपना फिर के, ठीक है। देखो ऑप्शन नंबर कौन सा है, option number C is correct answer, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई वो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसा ही कंटेंट अगर बढ़िया चाहिए आप लोगों को। वीडियो को लाइक और ज़रूर करना, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक निश्चित कोड भाषा में light, L I G H T, light को R O M N Z, R O M N Z लिखा जाता है, तो फिर जी एल ए आर ये ग्लेयर कैसे कोडित किया जाएगा, ठीक है। <clears throat> देखो करो, ये S S C C G L का क्वेश्चन है ये। <clears throat> देखो बारह, नौ, सात, आठ और ये बीस, ठीक है, अठारह, पंद्रह, तेरह, चौदह, छब्बीस। बताओ।
देखो इसमें भी जो पैटर्न अभी हमने लगाया था ना वही है same, plus six plus six plus six plus six और ये प्लस सिक्स, ठीक है। इसमें ऐसे ही कर दो, सात बारह एक अठारह और ये पाँच, सात और छः तेरह, बारह और छः अठारह, एक और छः सात, अठारह और छः कितना हुआ चौबीस, और छः और पाँच ग्यारह। इसका बनेगा एम आर जी एक्स और ये K, option number D is correct answer, ठीक है। <clears throat> देखो <clears throat> कितनी आसानी से हम सारे क्वेश्चनों को कर पाए। और आज का सेशन हमारा यहीं तक रहता है।